आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें आज हमने निफ्टी और बैंक निफ्टी में कारोबार कैसा किया और किस तरह से हमने 8,970 रुपए कमाए आज निफ्टी में। इसके साथ में हम ये भी विश्लेषण करेंगे कि आने वाले समय में Option Chain के बेसिस पर क्या रिजल्ट निकल सकता है और आपकी कल के लिए क्या रणनीति होनी चाहिए, यानी कि अगस्त 28 को आप क्या कर सकते हैं अगर निफ्टी और बैंक निफ्टी में आपको एक्टिवली ट्रेड करना है तो। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम निफ्टी का एनालिसिस, बेसिक एनालिसिस करके देखते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको बताएं, आज इफेक्टिवली दिन ना तो बुल्स का था ना बियर्स का था। आज दोनों ने ही अगर किसी भी डायरेक्शन में काम करना कोशिश किया होगा तो हो सकता है उनका स्टॉप लॉस हिट हुआ हो या फिर उनको डिजायर्ड आउटपुट ना मिला हो जितना वो प्रॉफिट करना चाहते थे। हम बताते हैं कैसे। तो अगर आज निफ्टी का चार्ट देखें तो शुरुआत पॉजिटिव हुई। कुछ लोग पॉजिटिव शुरुआत होने के बाद में उसको सोचते हैं कि डिप आएगा, जैसे यहां पर आया उसके बाद में पॉजिटिव खुला है और एक डिप आया तो लोगों ने सोचा कि यहाँ पे खरीद लेना चाहिए। तो कुछ लोगों ने यहाँ पे हो सकता है बाई लॉन्ग पोजीशन ली हो और वो चलने भी लगा थोड़ी देर के लिए, पर उसके बाद में वो सस्टेन नहीं कर पाया और फिर नीचे जाके यहाँ पे उनके स्टॉप लॉस हो सकता है हिट हो गए हों। और उसी साथ में कुछ लोगों ने अगर यहाँ पर शुरू में जब ये सिग्नल दिया इस तरह से, क्योंकि दो दिन से भी ऐसे ही काम हो रहा है, तीन दिनों से, जब यहाँ सेल सिग्नल आया कुछ लोगों ने यहाँ पर सेल किया होगा और हो सकता है उनको डिजायर्ड आउटपुट ना मिला हो, कुछ मिला हो पर सारा आउटपुट ना मिला हो उनके एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली। तो दोनों के दिन में के हिसाब से अगर देखा जाए तो जो लो बना है 11,540 का बना है, हाई बना है 11,617 का। आज की ओपनिंग जो थी 609 की थी और उसके थोड़ा देर बाद ही उसने एक 617 का हाई बना लिया था यहाँ पर, उसके बाद उसने कभी भी उस हाई को ब्रेक नहीं किया। और वहीं अगर क्लोजिंग की देखा जाए 11,559 के आसपास का क्लोजिंग है, जो कि close to the low point है। तो आज का दिन ओवरऑल देखा जाए तो थोड़ा सा नेगेटिव दिन है इन टर्म्स ऑफ कि एडवांसमेंट इतना ज्यादा नहीं हो पाया। अब यहीं पे अगर हम आज के टॉप गेनर्स की बात करें तो इंडसइंड बैंक 6.5%, बैंकिंग सेक्टर ने काफी अच्छा कमाल दिखाया और इंडसइंड बैंक दो दिनों से लगातार अच्छा काम कर रहा है। एमएनएम 4.8%, टाटा मोटर्स 4.13%। टाटा मोटर्स का हमने तीन दिन पहले एनालिसिस किया था, फ्लैग एंड पोल के बेसिस पर इसने ब्रेकआउट दिया था और उसके बाद से कंटिन्यूअसली ये 4-4% चढ़ रहा है, तो बहुत अच्छा मूवमेंट है टाटा मोटर्स में टेक्निकली अगर बात किया जाए। एसबीआई 2.9%, एचडीएफसी 2.6%। तो ये सारे बैंकिंग सेक्टर ज्यादातर आज अच्छे चले और ऑटो सेक्टर भी। रिलायंस, ओएनजीसी और बजाज ऑटो तीन टॉप लूजर्स थे, 1.3%, 1.29%, 1.27% रिस्पेक्टिवली। तो इसके साथ में अब हम देखेंगे आगे आगे के क्या रणनीति होनी चाहिए हमारी। कॉल के माध्यम से हम लोग रेजिस्टेंस ढूंढने की कोशिश करेंगे और पुट के माध्यम से हम लोग सपोर्ट की ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो अगर कॉल का देखें, यहाँ पर हमने जो डाटा स्ट्राइक प्राइस की है वो 11,400 से लेकर 12,000 तक की हमने स्ट्राइक प्राइस की है यहाँ पर एनालिसिस। अब इसमें अगर देखा जाए तो आज का जो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट आज के लिए ऐड हुआ है, ध्यान रखिए ये हमारी करंट नहीं है, ये हमारे सितंबर थर्ड की ऑप्शन सीरीज है।
क्योंकि आज की वो ऑप्शन सीरीज क्लोज हो गई है तो उसको एनालाइज करने का कोई फायदा नहीं है। तो अगर देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है बारह हजार के आसपास बना हुआ है, जिसकी कॉल और पुट, यहाँ पर पुट अगर कॉल की बात की जाए तो चार रुपए के आसपास वो ट्रेड कर रही है, तो काफी दूर की है। इस बात को आप समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर जो सबसे ज्यादा इंटरेस्ट आज के लिए एक्यूमुलेट हुआ है। वहीं पे अगर देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे इसका खड़ा हुआ है, नेट ओपन इंटरेस्ट जो खड़ा हुआ है वो करीब खड़ा हुआ है बारह हजार के आसपास ही, जिसमें पंद्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, बारह लाख के आज उसमें ऐड हुए हैं। अगर इससे नेक्स्ट क्लोजेस देखा जाए तो ग्यारह हजार छह सौ पे है, वो जो कि चौदह लाख के आसपास वहां पे ओपन इंटरेस्ट है और छह लाख की आज नई राइटिंग वहां पर हुई है। तो इसमें एक चीज आपको समझनी है दोस्तों कि यहां पर क्योंकि 600 बहुत क्लोज प्राइस है, तो जब यहां से शॉर्ट कवरिंग शुरू होगी तो हो सकता है आगे जाकर वो यहां तक जा सकती है बारह हजार तक। तो आप इस बात को समझिए कि किसी तरह से अगर बुल्स ने इस लेवल को क्रॉस कर दिया है ग्यारह हजार छह सौ का, तो ये यहां से लोग बाग शॉर्ट कवर करने के लिए भागेंगे और वो अगला सपोर्ट जो उनको मिलेगा वो बारह हजार के आसपास मिलेगा। तो हो सकता है आने वाले हफ्ते में एक अच्छी तेजी दिखाई दे मार्केट में, जैसा हमें लग रहा है इस डाटा के माध्यम से। अब पुट डाटा का जरा एनालिसिस करते हैं। पुट डाटा के लिए हमने 11,100 से लेकर 11,700 तक की स्ट्राइक प्राइस को एनालिसिस किया है। अब देखते हैं कहां पर हमारा सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट है। तो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो है वो आज जो ऐड हुआ है नया ओपन इंटरेस्ट वो हुआ है 11,500 पर, जिसपे करीब 19 लाख का ओपन इंटरेस्ट टोटल खड़ा है। और यहीं पर इंटरेस्टिंगली यहीं पर हमारा सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट भी है। तो नियर टर्म के लिए जो बुल्स हैं वो ये डिफेंड करेंगे इस लेवल को बड़ा स्ट्रांगली, 11,500 के आसपास के लेवल को वो बहुत ज्यादा स्ट्रांगली इसको डिफेंड करेंगे। तो ये एक अच्छा सपोर्ट बन, बन गया है अभी 11,500 यहाँ पर आगे आने वाले टाइम के लिए। तो ये अच्छा इंडिकेटर है। दोस्तों हम लोग एक्टिवली निफ्टी और बैंक निफ्टी के फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड करते हैं। अगर आप हमारी सर्विस चाहते हैं तो हमें मेल कर सकते हैं Bhavnadhir number seven at the rate Gmail dot com. Charges eight thousand rupees per month और आपको हैंड होल्ड कर ट्रेडिंग कराई जाएगी इसके साथ में। वीडियो अच्छा लगेगा दोस्तों एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अब अगर हम यहीं पे बैंक निफ्टी का एनालिसिस करें तो बैंक निफ्टी ने भी कारोबार आज पॉजिटिव रुख से शुरू किया था। तो देखिए जहां ओपन हुआ था वो करीब 23,500 के आसपास ओपन हुआ और सुबह होते के साथ ही उसने थोड़ी देर बाद उसने काफी तेजी से ऊपर मूवमेंट दिखाया और करीब करीब जो इसका हाई बना है टोटल, सॉरी वो बाईस हजार, सॉरी तेईस हजार सात सौ के आसपास बना है और लो बना है तेईस हजार चार सौ चौसठ के आसपास। तो खुला ऊपर तेजी से गया ऊपर, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर थोड़ा ऊपर करने के बाद में ऊपर नीचे ऊपर नीचे एक, एक सीमित दायरे में इसने काम किया। इसने ऐसा नहीं काम किया जैसा कि निफ्टी ने काम किया नीचे जाते हुए गिरने के लिए। तो ये थोड़ा सा एक पॉजिटिव डायरेक्शन में चलता रहा दिन भर।
यहीं पे अगर बैंकिंग में जो तेज स्टॉक थे उसमें इंडसइंड बैंक, Bandhan Bank और एसबीआई बैंक छह दशमलव पाँच प्रतिशत, चार दशमलव दो प्रतिशत और एसबीआई जो है करीब करीब तीन प्रतिशत। एसबीआई ने जब से 200 लेवल को ऊपर किया है तब से आठ परसेंट ऊपर चढ़ चुका है, जो कि बहुत अच्छा साइन है। वहीं गिरने वाले स्टॉक्स में IDFC first bank, federal bank, Kotak bank जो कि एक दशमलव पाँच प्रतिशत, एक दशमलव एक प्रतिशत और दशमलव आठ प्रतिशत गिरकर बंद हुए हैं। दोस्तों, please consult your financial advisor before investing and trading. We are not registered with SEBI. SEBI. Okay, most active stocks today are IndusInd bank, जैसा लग ही रहा था छह परसेंट ऊपर चढ़ा है और इसकी जो वॉल्यूम है वैल्यू के रेफरेंस में अगर बात की जाए तो 290,000 करोड़ की वैल्यू है इसकी। अब अगर यहाँ पे बात करें रिलायंस की, दूसरे नंबर पे उसकी वैल्यू है 275,000। तो इंडसइंड बैंक आज सबसे ज्यादा, रिलायंस जनरली सबसे ऊपर होता है, पर आज इंडसइंड बैंक। वहीं टाटा मोटर ने भी काफी तेज दिखाई है और वो भी 259,000 करोड़ के आसपास इसकी ट्रेडिंग हुई है यहाँ पर। तो ये काफी अच्छा व्यू बन रहा है यहाँ पर कि आपको आगे आने वाले टाइम के लिए एक्टिव स्टॉक्स बढ़ रहे हैं और ज़्यादातर स्टॉक पॉजिटिव मोमेंटम बंद हुए। डीएलएफ जो है वो भी एक अच्छे लिस्ट में है आज और करीब करीब दस परसेंट चढ़ा है डीएलएफ स्टॉक। आज हम अब बात करेंगे आपको अपनी कि हमने आज क्या ट्रेड किया है। हमने तीन ऑप्शंस में ट्रेड किया है कल और आज मिलाकर। कल की पोजीशन हमने कैरी फॉरवर्ड की थी रात के लिए, तो 11,400, 11,500, 11,550 इनकी पुट हमने ऑप्शंस को बेचा है। एवरेज प्राइस हमारा तीनों के एवरेज मिला के करीब बारह रुपये सत्तर पैसे के आसपास आया है और जो हमने इनको वापस बाई किया है सबको दस पैसे के आसपास बाई किया है। प्रॉफिट हमें दस लॉट में हुआ है करीब करीब नौ हज़ार चार सौ पचास रुपये का। ब्रोकेज चार सौ अस्सी की गई है तो आठ हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये का हमारा प्रॉफिट हुआ है। ये इस हफ्ते का हमारा पहला प्रॉफिट है दोस्तों। हमने वेनसडे को कोई ट्रेड नहीं किया था, मंडे और ट्यूसडे को हमको लॉस हुआ था। सारे वीडियो हम लोग अपलोड कर रहे हैं। अगर आपको कोई भी कमेंट है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। अब अगर हम कल के लिए बात करें, आपको कल क्या तरीका रहेगा? देखिए इंटरनेशनल मार्केट थोड़ा अभी भी पॉजिटिव बायस्ड है। हमारे यहाँ पे कोरोना के केसेस आज फिर से सबसे हाईएस्ट आए हैं, तो वो थोड़ा सा एक नेगेटिव न्यूज़ है हमारे लिए। और इंडिया एंड चाइना की टेंशन अभी भी पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है, हो सकता है आगे आने वाले टाइम पे लड़ाई हो जाए, तो ये इसकी वजह से एक थोड़ा सा नेगेटिव प्रेशर बना हुआ है। हमने अपनी कोई पोजीशन नहीं लेके गए हैं, ना ही हमने अपने क्लाइंट्स को कोई पोजीशन लेके रखी गई है आज के लिए। अगर आपको कल का निफ्टी का ट्रेड प्लान करना है based on today's data, based on the analysis what we have done on Nifty charts as well as bank Nifty charts as well as option chain series, तो एक रिकमेंडेशन है and please make sure you consult your financial advisor, क्योंकि हमारी जो एक्टिव ट्रेडिंग जो हम करते हैं वो अपने सॉफ्टवेयर के बेसिस पर करते हैं। हमारा प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर बना हुआ है और वो ड्यूरिंग द डे टाइम हमको एडवाइस करता है, नाइट में हमारा कोई एडवाइस नहीं होता है। ये सिर्फ Based on certain technical parameters हम लोग आपको एडवाइस कर रहे हैं। तो please don't take it blindly, you have to see how the market go in the morning, just a caution word. तो अगर निफ्टी फ्यूचर हम लोग सितंबर में काम करेंगे, अगस्त खत्म हो चुका है, सॉरी फॉर द टाइपो, उसका 11,530 के ऊपर रहेगा तो आपको टारगेट प्राइस पहले आप बाय कर सकते हैं। वहाँ पे टारगेट फर्स्ट रहेगा 11,570 का, नेक्स्ट टारगेट रहेगा 11,585 का और तीसरा टारगेट रहेगा 11,605 का। वहीं पे स्टॉप लॉस आपको 11,480 का मेंटेन रखना है। सितंबर फ्यूचर के लेवल्स बताएं दोस्तों। दोस्तों अब हम आपको एक चीज और दिखाते हैं यहाँ पे, पहले आपको अलविदा करने से पहले देखिए आज निफ्टी ऑटो का सेक्टर अगर आप देखें तो इसने काफी अच्छा काम किया निफ्टी ऑटो ने। अगर देखेंगे यहाँ पर तो निफ्टी ऑटो शुरू में पॉजिटिव खुला, नीचे गया, पर उसके बाद चढ़ा, उसने बहुत अच्छा एडवांस दिखाया है यहाँ पर। और M N M, Tata Motors और एक्साइड, ये तीनों के तीनों ने काफी तेज फ्रंट से इसको काम कराया है। वहीं अगर मिड कैप का देखें तो मिड कैप का मिला जुला रुझान रहा है, जैसे निफ्टी का रहा है, पॉजिटिव खुला पर जाते जाते वो नेगेटिव होके फिर जरा सा पॉजिटिव बंद हुआ है वहां पर जाकर। तो ये एक थोड़ा सा हल्का सा नेगेटिव साइन है यहाँ पर इसके रेफरेंस में। अगर निफ्टी नेक्स्ट की बात की जाए तो ये भी थोड़ा सा पॉजिटिव खुला, थोड़ी देर चला पॉजिटिव, सॉरी, पर फिर बंद होते होते ये भी नेगेटिव हो गया है। तो ये आपको थोड़ा सा मार्केट का ओवरऑल डायरेक्शन पता लग जाता है इससे। अगर हम बात करें आज के, हम अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर आपको एजुकेशन वीडियो मिलेंगे और हमने करीब 26 वीडियो के आसपास इसमें डाले हुए हैं जिसमें टेक्निकल एनालिसिस सिखाया है और साथ ही साथ में आपको इफेक्टिवली कैसे डेली अर्निंग कर सकते हैं, वीकली अर्निंग कर सकते हैं, ये सब आपको बताया है stock market में। आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं अपने फ्री टाइम में। दोस्तों कोई भी कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में डालना और अपना समय देने के लिए धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आप सीख रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।